Good morning students, welcome back to my YouTube channel. और आज हमारी Urdu Basic Class 6 है और आज का हमारा टॉपिक है मद और जज़्म। सबसे पहले हम देखेंगे कि मद क्या है। देखिए, मद का मतलब ये होता है कि किसी भी हर्फ को खींच कर पढ़ा जाता है। अब जैसे आप पढ़ते हैं आम, अगर इस पर मद लगा हुआ है ये इसीलिए आम है। अगर देखिए मैं इस पे से मद हटा दूँ तो क्या पढ़ाएगा, अम। हमें पढ़ना है आम, ठीक है। तो ये देखिए इसके ऊपर मद है इसलिए हम इसे आम पढ़ेंगे। ऐसी नेक्स्ट ये देखिए अलिफ मद ज़बर आ गाफ आग, और अगर हम इस पर से मद हटा दें तो क्या पढ़ जाएगा, अग। तो ये है मद से कि मद से ना हम उसको खींच कर पढ़ते हैं। ये देखिए क्या है, अलिफ मद ज़बर आ अड़े आड़, और अगर मद हटा दे तो हो जाएगा अड़। अलिफ मद ज़बर आ सीन आस, और अगर हम इसे हटा दें मद को तो हो जाएगा अस। ये देखिए अलिफ मद ज़बर आ रे ये ज़ेर री आरी, और अगर हम इस पे से मद हटा देंगे तो क्या हो जाएगा, अरी। ओके, नेक्स्ट देखिए अलिफ मद ज़बर आ पे आप, और अगर हम इस पे से मद हटा दें हो जाएगा अप। यहाँ देखिए अलिफ मद ज़बर आ टे अलिफ ज़बर टा आटा, आटा होता है ना, और अगर हम इस पर से मद हटा दें हो जाएगा अटा, क्योंकि मद ही नहीं है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ देखिए आना, अलिफ मद ज़बर आ नून अलिफ ज़बर ना आना, और अगर हम मद हटा दें हो जाएगा अना। तो ये देखिए मद, मद की वजह से ही हम इसे खींच कर पढ़ते हैं, आम आग आड़ आस, और अगर मद ही नहीं होगा तो अम अग अस अरी ये सब हो जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा मद। अब हम आ जाते हैं जज़्म। ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक है जज़्म। देखिए जज़्म दो टाइप के हैं, एक तो ये चाहे आप ऐसे कर सकते हैं ऐसे कर सकते हैं। अब जज़्म की क्वालिटी देखिए, जज़्म किस पर लगता है, जज़्म लगता है हर्फ पर, जो हर्फ खाली होता है, ठीक है, जिसमें अलिफ ऐड वगैरह नहीं हुआ होता, ज़ेर ज़बर पेश ऐड नहीं है, वो खाली हर्फ है, तो वहाँ पर जज़्म लगता है। अब जैसे यहाँ है आग, ठीक है, अब देखिए आग पे जज़्म, गाफ पे जज़्म लगा हुआ है आग में, क्यों लगा हुआ है, क्योंकि गाफ पे ज़ेर ज़बर पेश कुछ नहीं है ना, उसके साथ अलिफ ऐड है। आप, यहाँ पे पर जज़्म लग गया। आम, मीम पर जज़्म लग गया। आरी, ये जो हुर्फ है ना लास्ट वाला है हर्फ, इस पर, ठीक है। आड़, अड़े पर जज़्म लग गया। आस, क्योंकि इनके साथ ज़ेर ज़बर पेश कुछ भी नहीं आ रहा है, इस वजह से इन पे जज़्म लगेगा, ठीक है। पास, ठीक है। अब यहाँ देखिए है आटा, इस पर जज़्म नहीं है क्योंकि टे के साथ अलिफ है, टे अलिफ ज़बर टा, तो ज, अगर खाली टे होता आट तो तब हम जज़्म लगाते हैं, ओके। अब यह देखिए आना, नून पर जज़्म नहीं है क्योंकि नून के साथ अलिफ ऐड है। जाना, आड़ू, वाव खाली है यहाँ पर तो वाव पर जज़्म लगाए, जो लास्ट में होता है ना सबसे उसमें लगता है। आज, जीम पर जज़्म है। आल, अलिफ मद ज़बर आ लाम आल, ओके। अब देखिए यहाँ पर आपको एक तरीके से दोनों चीज़ें समझ आ रही होंगी। अगर मैं इसका मद हटा दूँ तो ये अल हो जाएगा, ठीक है। मद समझ में आ गया और जज़्म कहाँ लगता है ये भी आपको समझ आ गया। अब नेक्स्ट देखिए आओ, वाओ पर है, ठीक है। अगर ये आला होता, लाम अलिफ ज़बर ला होता, हम इस पर जज़्म नहीं लगाते क्योंकि लाम के साथ अलिफ ऐड हो जाता है। देखिए खाली हर्फ हैं ये। सो स्टूडेंट I hope आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि मद और जज़्म क्या है, मद कहाँ यूज़ होता है। मद से आप किसी भी अल्फाज को खींच कर पढ़ेंगे, ठीक है। आम, आग, आड़, आस, आरी, आप, आग, आप, आम, ठीक है, आज, आड़ू, ये सब देख लीजिए एग्जाम्पल्स। सो I hope आपको काफ़ी अच्छे से समझ आया होगा और मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।